Ram Ram. आज के वीडियो को शुरू करने से पहले यार तुम लोग एक काम करना कि जो भी टॉपिक पे तुम वीडियो चाहते हो उसके ऊपर कमेंट कर देना। अपन बहुत एक्सटेंसिव मतलब बड़ी तरीके से रिसर्च कर रहे हैं हर एक टॉपिक पे और गजब गजब के वीडियो ला रहे हैं, तो इसलिए तुम लोग कमेंट कर दोगे तो मेरे लिए आसानी रहेगी कि हम ढूंढ पाएँ वो टॉपिक, उसके बारे में रिसर्च कर पाएँ थोड़ी और तुम लोगों को परफेक्ट जानकारी दे। मेरा मोटिव ये है ऑनलाइन स्टडी को जितना हो सके उतना करना, लेकिन एक सही लाइन पे। मेरे मतलब, मेरे कहने का मतलब बस ये है कि जो तुम लोग यूट्यूब पे पढ़ाई के भी ऐसे वीडियो देख रहे हो जो तुम्हारे मतलब के नहीं, बस उनसे तुम्हारा ध्यान हटाना। और तुम, हम ये चाहते हैं कि देखो, हम कोई रेवोल्यूशन की बात नहीं करेंगे, हम कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं ला पाएंगे एजुकेशन इंडस्ट्री में, क्योंकि हमें इंटरेस्ट भी नहीं है। बड़े बड़े योद्धा बैठे हैं, ठीक है, वो कमाई भी कर रहे हैं अरबों खरबों में, अरबों में तो पहुंच ही चुकी है। हम वो बातें नहीं मारेंगे। हम यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं कि सेल्फ स्टडी से चीज़ें हो सकती हैं। आज अपने पास ये सारी चीज़ें हैं, आज से पहले हमारे पास कुछ नहीं था, किताबें थी और उससे भी लोग टॉप कर रहे थे, सिलेक्शन ले रहे थे। आज कंपटीशन बढ़ रहा है तो इस वजह से कोचिंग इंडस्ट्रीज में घुस गई है, और जब ये घुस गए हैं तो इनका मार्केट फैलता चला जा रहा है और लड़के जा रहे हैं डिप्रेशन में, कर रहे हैं सुसाइड। इसलिए तुमसे कह रहे हैं कोई भी डाउट हो कमेंट करो, हम डिटेल वीडियो बना के लाएंगे, ये मेरा वादा है, ठीक है। तुम लोगों को क्या करना है, तुम लोगों को बस वीडियो देखना है। तुम लोग वीडियो देखोगे हमें उससे पैसा मिलेगा, सीधी बात हम करें, इसमें मेरा पर्सनल बेनिफिट है, ठीक है। और तुम्हें वीडियो से हेल्प मिलेगी तभी तुम देखोगे आगे। चलो आज हम लोग बात कर देते हैं book के बारे में। एक book तुम्हें ख़त्म करनी है, ठीक है, एक book तुम्हें ख़त्म करनी है जिसमें कि 200 पेज हैं, मान के चलना है हम 200 पेज हैं, ठीक। अब ये बात हर एक हर एक एस्पिरेंट के लिए है, वो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। 200 पेज की एक किताब है। अब 200 पेज की किताब का मतलब यहाँ पे ये है, आपकी किताब में कितने भी पेज हो, मैं एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं। तो देखो जो सबसे पहला काम होता है ना, सबसे पहला काम होता है कि कई बार क्या होता है कि हम लोग ऐसी किताब के चक्कर में पड़ जाते हैं जहाँ पे हमें चीज़ें समझ में नहीं आती, हमें रटनी पड़ती और वहाँ से दिक्कत हो जाती है। इसका हम एग्जाम्पल बताते हैं कैसे। जो कांस्टेबल की तैयारी करे शायद वो ना समझ पाए, क्योंकि इतना डीप जीके नहीं पूछा जाता, जीएस की ही बात करेंगे, ठीक है। आप कभी भी एक एनसीईआरटी उठा के देखो, ठीक है, एक एनसीईआरटी पढ़ो और उसके साथ साथ तुम पढ़ो लूसेंट। लूसेंट एक ही किताब में सारे सब्जेक्ट कवर हो रहे हैं, और एनसीईआरटी में एक हिस्ट्री भी अगर उठाओगे तो 9 किताबें हैं, ठीक है। लेकिन तुम ये देखोगे कि तुम लूसेंट में मुश्किल से 15 मिनट पढ़ पाओगे, मुश्किल से 15 मिनट। एनसीईआरटी तुम 4-4 घंटे बैठे रहोगे, क्यों? कहानियां हैं उसमें, बहुत बेहतरीन कहानियां हैं जिसमें कि हमें इंटरेस्ट आता है। तो किताब को खत्म करने का सबसे पहला चीज यही है कि किताबें सही चूज करो। अगर तुम्हारे मान लो कांस्टेबल लेवल का एग्जाम है तो फिर यार अपना लूसेंट से रट्टा मारना पड़ेगा, उसके लिए हम कुछ नहीं बता सकते हैं। हम आते हैं प्रॉपर जो वो एग्जाम होते हैं जहाँ पे जीएस पे बहुत फोकस किया जाता है, मतलब कि अच्छा खासा फोकस किया जाता है। तो सबसे पहला आप अपने सिलेबस के सिलेक्टेड पॉइंट लिखो।
सिलेबस के जो है सिलेक्टेड पॉइंट, क्योंकि देखो अगर आप पूरी पूरी किताबें खत्म करने बैठोगे तो यकीन मानो तुम्हें एक सब्जेक्ट को तैयार करने में ही चार चार महीने लग जाएंगे। तो जो सिलेबस में लिखा है उसके पॉइंट सेलेक्ट करो। अगर इतनी मोटी किताब है, किसी किताब में पचपन टॉपिक हैं, तो पचपन के पचपन आपके सिलेबस में कभी नहीं होंगे, हो सकता है उसमें तीस पैंतीस हो, उनको पॉइंट आउट करना पड़ेगा, उनको लिखना पड़ेगा। तो पहला काम सिलेबस में सेलेक्टेड जो पॉइंट है उनको अलग छांट के रखो, ठीक है। अब दूसरा काम हमें क्या करना, जब हमने ये कर लिया, दूसरा काम यह है book का सिलेक्शन आपका बहुत सही होना चाहिए। क्योंकि कई बार क्या होता है, हम लोग देखते हैं जो प्लेलिस्ट पड़ी होती है यूट्यूब में, वही डायरेक्ट कॉपी पेस्ट कर देते हैं और वही हम अपने लिए इस्तेमाल कर लेते हैं। नहीं, देखो तुम्हारी समझ अलग है, उनकी समझ अलग होगी, बेसिक उनका ज़्यादा स्ट्रांग हो सकता है, तुम्हारा ज़्यादा स्ट्रांग हो सकता है। इसलिए हम ये बोल रहे हैं कि किताबें सही सेलेक्ट करो, जिसके लिए हम ये कहेंगे ऑनलाइन किताबें मत खरीदो, अपने बुक स्टोर जाओ और दो तीन पब्लिकेशन की, जरूरी नहीं है जिस book को पढ़ के टॉपर ने टॉप किया था उसी book से पढ़ के तुम भी टॉप कर जाओ, तुम्हें समझ में आनी चाहिए वो book चूज करो। तो दूसरी चीज यही है, book वो चूज करो जो तुम्हें समझ में आए, ठीक है। ये तो हो गई book की बात, ठीक है। अब आते हैं तीसरे पॉइंट पे। देखो तीसरे पॉइंट में मतलब यार यहां पे ये है कि जब भी तुम किसी किताब को पढ़ो तो जो पहली रीडिंग होती है, ठीक है, पहली रीडिंग उसको जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी करो, जितना जल्दी हो सके कम से कम समय में एक जितने भी तुम्हारे टॉपिक हैं या book पूरी खत्म करनी है तो पहली रीडिंग जो है वो कम से कम समय पे खत्म करो। क्योंकि जो पहली रीडिंग है उसमें तुम चाहे जितना टाइम दे दो, चाहे जितना टाइम दे दो, वो तुम्हें याद नहीं रहेगा। इसलिए जो पहली रीडिंग होगी उसमें बहुत फोकस नहीं करना है। पहली बार में बस एक सरसरी निगाह से जो होता है ना कि हम पढ़ते चले गए, हाँ। अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि सामने आप कोई भी अपनी वेब सीरीज देख रहे हो उसके साथ पढ़ रहे हो, नहीं, दिमाग आपका उसी पे होना चाहिए। लेकिन हम ये कह रहे हैं पहली बार में चीज़ें याद नहीं होती हैं, ना उसको मेमोराइज कर पाओगे, पहली बात। अब दूसरी चीज़ चलते, जब आपने पहली रीडिंग कर ली और यकीन मानो अगर आपने किसा, किसी किताब को चार बार पढ़ा है तो हर बार कुछ नया मिलेगा, लिख के दे सकते हैं हम तुम्हें। कितनी भी मोटी किताब हो, कितनी भी पतली किताब हो, चार बार पढ़ोगे चारों बार कुछ ना कुछ अलग चीज़ें उसमें मिलेंगी। अब ये जादू है जो भी हमें नहीं पता, ठीक है। उसके बाद जब तुमने पहली रीडिंग कर ली, अब जब तुम दूसरी रीडिंग कर रहे हो, ये गलतियां बहुत लोग करते हैं, ध्यान रखना, और ये चीज़ें हमने बहुत रिसर्च करके पता करी हैं, बहुत इसमें टाइम लगा है। जब दूसरी रीडिंग कर रहे हो तो पहली रीडिंग कर ली, अब दूसरी रीडिंग में क्या है, कुछ कुछ चीज़ें तुम्हें समझ में आने लगेंगी कि हाँ ये तो पढ़ा था, वो पढ़ा था, तो तुम क्या करोगे, नोट्स बनाने लगोगे। क्या करोगे, नोट्स बनाने लगोगे। अब देखो, अब यहां पे समझने वाली चीज है, अगर तुम कोई एक टॉपिक पढ़ रहे हो, एक टॉपिक, समझना मेरी बात, ठीक है, अगर तुम कोई एक टॉपिक पढ़ रहे हो तो उस टॉपिक के जो नोट्स बनेंगे वो मुश्किल से दो से तीन पेज के, जो नोट्स बनेंगे वो मुश्किल से दो तीन पेज के, हाथ जोड़ के बिनती है, नोट्स कभी भी खरीदना नहीं, अपने बनाना। जो भी तुम टॉपिक पढ़ रहे हो, एक चैप्टर जो पढ़ रहे हो जिसमें कि हम मान के चल रहे हैं कि सात से आठ पेज हैं, सात से आठ पेज हैं, उनका जो कंक्लूसिव एक मटेरियल एक निकलेगा ना, जो प्रॉपर फैक्चुअल टाइप लगेगा आपको, वो दो से तीन पेज में आएगा। ये कन्फर्म है, दिख रहा है, हाँ, दो से तीन पेज में आएगा, ठीक है, पहली चीज। अब इसके बाद क्या करना है, दूसरी रीडिंग जब ये कब करना है, जब दूसरी रीडिंग कर रहे हो उसके साथ साथ अब तुम्हें करना क्या है ये समझो। ये नोट्स बना रहे हो तुम, ठीक है, ये खासकर यूपी पीसीएस लेवल की बात हम कर रहे हैं, ये नोट्स बना रहे हो, इसके बाद एक कॉलम यहाँ पे खुला छोड़ दो, एक कॉलम साइड में हर पेज में छोड़ दो, जो भी तुम बना रहे हो लिख रहे हो हर पेज में एक साइड का छोड़ दो, जहां पे करंट से रिलेटेड या कुछ भी इस तरीके से रिलेटेड चीजें आती हों। तो अगर मान लो यहां पे तुम आज की इकोनॉमी के बारे में पढ़ रहे हो तो तुम्हें ये पता होना चाहिए कि टॉप सिक्स इकोनॉमी किस किस देश की हैं और भारत की इस समय जीडीपी ग्रोथ क्या है, तो वो करंट का ही पूछा जाएगा, वो दस साल पहले का तो पूछा नहीं जाएगा। तो उसको क्या है, साइड के कॉलम में लिखते रहो, करंट से रिलेट करते रहो, क्योंकि तुम ये समझो मेरी बात, करंट का वेटेज इसलिए भी बताया जा रहा है क्योंकि जो बेसिक स्टैटिक टॉपिक होते हैं उनको भी करंट से जोड़ के पूछा जाता है। इसलिए एक जो ये कॉलम बनाओगे यहाँ पे मैपिंग करते रहो अपना, छोटे छोटे मैप बनाते रहो या फिर जो भी है अपना, ताकि तुम्हें दिमाग में एक बना रहे। अब मान लो कोई पहाड़ पर्वत पढ़ रहे हो, ठीक है, और फिगर जब बनाते हो, डायग्राम बनाते हो, कुछ भी इस तरीके के बनाते हो, उससे चीज़ें जल्दी समझ में आती हैं। तो जो तुमने पढ़ा यहाँ पे डायग्राम टाइप का छोटा सा बना दिया, बहुत टाइम नहीं लगता है, हमें बताने में टाइम लग रहा है, तुम्हें करने में टाइम नहीं लगेगा। तुमने छोटा सा डायग्राम बना दिया, पहाड़ दिखा दिया, यहाँ जा रहे हैं। क्योंकि देखो कुछ दिन तक, कुछ महीने पहले तक हमें भी ये लगता था कि यार अगर हम कुछ पढ़ रहे हैं रट्टा मारो खत्म करो, लेकिन जब हमने उससे मैप से पढ़ना चालू किया, तुम यकीन मानो कि चीज़ें इतनी आसान हो गई। मतलब ये समझो ना एक तरीके से हमारे लिए टूल का काम करता है, ठीक है। क्योंकि क्या होता है, अगर तुम ये नदी पढ़ रहे हो कि गंगा नदी कहाँ से आई कहाँ को गई, अब तुम याद कर रहे हो यहाँ निकली, यहाँ से निकली, यहाँ पहुंची, यहाँ पहुंची, यहाँ पहुंची, अब तुमने तीन चार जगह के नाम याद कर लिए। जब तुम मैप में स्टडी करोगे तो तुम्हारे दिमाग में एक मैप ड्रॉ हो जाएगा कि अच्छा यहाँ से चली थी, यहाँ से होते होते यहाँ गई, तो उस रास्ते में जितनी भी जगह पड़ी होंगी वो सब तुम्हारे दिमाग में आती रहेंगी। तो ये फायदा होता है। तो मैप, करंट अफेयर्स, या फिर जो भी तुम्हें छोटे मोटे पॉइंट अगर लगते हो तो साइड वाले ग्राफ में लिख दो। और हम ये नहीं कह रहे हैं कि इसको तुरंत करना, इसको खाली छोड़ दो थोड़ा सा, आगे चल के तुम कभी करंट अफेयर्स पढ़ रहे हो जैसे कि उसमें कुछ चीज़ें उस टाइप की आ गई उसी टॉपिक से, तो वो यहाँ लिख सकते हो। और एक बात हम बता दें, ये मत समझना ये बहुत भारी काम है, ये अभी बताने में भारी लग रहा है, जब तुम करोगे मुश्किल से पंद्रह बीस मिनट में काम हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब आते हैं आखिरी बात पे, और इससे तुम्हारी book जो है वो तुम इतनी अच्छी तरीके से याद कर लोगे कि तुम्हें मतलब मज़ा ही आ जाएगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, book एक ही होनी चाहिए, रिसोर्स उसके अलग-अलग हो सकते हैं। मान लो एक book तुमने ली है, ठीक है, चलो यहीं पे ऐड कर देते हैं, तुमने ले ली एक book, ठीक। अब तुम्हें लग रहा है यार इस book में जो पढ़ रहा है कुछ ना कुछ इसमें एडिशनल होना चाहिए, तो मान लो कोई टॉपिक तुम पढ़ रहे हो, उसमें लग रहा है तुम्हें कुछ ना कुछ कमी रह जा रही है या तुम्हारे दिमाग में एक सवाल उठ रहा है, तो देखो एक चीज़ समझना, तुम्हारी इंस्टिंक्ट बहुत सही रहती है, इसलिए तुम्हारे दिमाग में अगर उससे कोई सवाल उठ रहा है ना, उसको जाने मत दो कि किताब में नहीं लिखा है तो क्या ही पूछा जाएगा, तुम्हें समझ अपनी बढ़ानी। तो इसलिए जो दिमाग में तुम्हारे सवाल आ रहा है उसको गूगल कर लो, कहीं से भी नोट्स से अपने देख लो या जो भी कर लो, उसको यहाँ पे लिख लो, ठीक है। इससे तुम्हारी एक ही book में पूरी चीज़ें कवर हो जाएंगी। अब आखिरी रीडिंग जो होगी book की, आखिरी रीडिंग के साथ साथ तुम्हें क्या करना है, और देखो जब आखिरी रीडिंग होगी तो तुम्हें बहुत ज़्यादा समय नहीं लगना है। आखिरी रीडिंग के साथ साथ ये जो नोट्स हैं तुम्हारे, इनको रिवाइज करने के बाद इनका एक समराइज जो होगा वो एक पेज में आ जाए, बस ये यार काम तुमने कर लिया तो मजा आ जाएगा। अब देखो क्या होगा, ये जो एक पेज होगा ये दो तीन पेज का कंक्लूजन होगा। पहले हमने पूरी किताब का कंक्लूजन, एक चैप्टर का कंक्लूजन दो तीन पेज में लाया, अब ये दो तीन पेज का कंक्लूजन एक पेज में। ये तुम्हें काम आएगा जब तुम सेकंड रीडिंग थर्ड रीडिंग कर रहे हो या घर में भी जब तुम रिवाइज कर रहे हो तब काम आएगा। और ये जो एक पेज का मटेरियल है ये काम आएगा तुम्हारे एग्जाम के तीन चार दिन पहले, क्योंकि तीन चार दिन पहले कुछ ऐसा चाहिए होता है ना जो क्विक तरीके से याद हो जाए, तो वो ये काम आएगा, ठीक है। आज के वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए Ram Ram.